हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS tutorial पर स्वागत है। आज हम लोग क्लास एट का Jcert class 8 का संस्कृत का क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं और चैप्टर हमारा सिक्स है। ओके, चैप्टर सिक्स और चैप्टर सिक्स का नाम है विश्व नायक विवेकानंद। तो वीडियो के साथ बने रहिए और अगर कहीं पर दिक्कत होता है तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं डाउट सेशन में क्लियर कर दूंगा। तो देखिए, पहला और दूसरा नंबर, पहला नंबर में तो शब्दार्थ है, दूसरा नंबर में बस रीड करना है उसको। हम लोग तीसरा नंबर से देखते हैं। तीसरा नंबर का क्वेश्चन है एक पदेन उत्तरत, मतलब एक पद में यानी कि एक शब्द में उत्तर देना है। पहला नंबर यानी कि क नंबर देखिए, विवेकानंदस्य बाल्यकस्य नाम किम, मतलब विवेकानंद का बचपन का नाम क्या था। तो इसका आंसर हो जाएगा नरेंद्रनाथ। तो इसे आप नोट कर लीजिए। फिर देखिए ख नंबर, विवेकानंदस्य जन्म कुत्र अभवत, विवेकानंद का जन्म कहाँ हुआ था। तो इसका आंसर हो जाए हो जाएगा कलकत्ता नगरे। फिर देखिए नेक्स्ट ग नंबर, विवेकानंदस्य जन्म कदा अभवत, विवेकानंद का जन्म कब हुआ था। तो इसका आंसर हो जाएगा 1868 यानी कि अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में। फिर देखिए नेक्स्ट घ नंबर, धर्म सम्मेलनम कुत्र अभवत, धर्म सम्मेलन कहाँ हुआ था। तो इसका आंसर हो जाएगा शिकागो नगरे। तो इसे आप नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट फोर नंबर की ओर। फोर नंबर देखिए, एक वाक्यन उत्तरत, एक वाक्य में उत्तर देना है। क नंबर देखिए, शिकागो नगरम कस्मिन देशे अस्ति, शिकागो नगर किस देश में है। तो इसका आंसर देखिए, शिकागो नगरम अमेरिका देशे अस्ति, शिकागो नगर जो है वो अमेरिका देश में है। इसे आप नोट कर लीजिए। फिर हम लोग बढ़ेंगे ख नंबर की ओर। ख नंबर का क्वेश्चन है, विवेकानंदस्य केन स मेलनम अभवत। तो देखिए इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा विवेकानंद किससे मिले। तो इसका आंसर देखिए, विवेकानंद से रामकृष्ण परमहंसेन स मेलनम अभवत, विवेकानंद रामकृष्ण परमहंस से मिले। फिर देखिए नेक्स्ट घ नम, घ नंबर, विवेकानंद कस्य शिष्य अभवत, विवेकानंद किसके शिष्य थे। तो इसका आंसर देखिए, विवेकानंद रामकृष्ण परमहंसस्य शिष्य आसीत्, यानी कि विवेकानंद रामकृष्ण परमहंस के शिष्य थे। फिर देखिए नेक्स्ट घ नंबर, धर्म सम्मेलनम कदा अभवत, धर्म सम्मेलन कब हुआ। तो इसका आंसर देखिए, धर्म सम्मेलनम अठारह सौ तिरानबे यानी कि 1893 तमे ख्रीष्टाब्दे अभवत। तो इसे आप नोट कर लीजिए, धर्म सम्मेलन अठारह सौ तिरानबे ईस्वी में हुआ था, शिकागो में हुआ था, अमेरिका में। इसे आप याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जीके में भी पूछा जाता है। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट देखिए फाइव नंबर, फाइव नंबर का क्वेश्चन है, पदानि आश्रित्य वाक्यम रचयत, पद से वाक्य बनाना है, यानी कि हम लोग हिंदी में बनाते हैं वाक्य रचना करें उसी तरीके से है, बस इंग्लिश में वाक्य बनाना है। क नंबर देखिए नगरे, तो नगरे से नगरे एक महाविद्यालय अस्ति, नगर में एक महाविद्यालय है।
इसके अलावा भी आप कोई और भी सेंटेंस बना सकते हैं, जरूरी नहीं है जो मैंने लिखा है वही बस होना चाहिए, कोई भी बस एक वाक्य बनना चाहिए नगर से। फिर देखते हैं ख नंबर देशस्य। तो देखिए अमेरिका देशस्य शिकागो नगरे धर्म सम्मेलनम आसीत्, यानी कि अमेरिका देश में शिकागो नगर में, अमेरिका देश के शिकागो नगर में धर्म सम्मेलन हुआ। फिर देखिए नेक्स्ट ग नंबर बाल्यकाले यानी कि बचपन। तो देखिए बाल्यकाले तस्य नाम नरेंद्र नाथ आसीत्, यानी कि बाल्यावस्था में बचपन में उसका नाम नरेंद्र नाथ था। फिर देखिए नेक्स्ट घ नंबर प्रसन्ना। तो देखिए पारितोषिकम प्राप्य छात्रा प्रसन्ना अभवन। तो देखिए पुरस्कार पाकर छात्र खुश हुआ। फिर देखिए नेक्स्ट अंगा नंबर सर्वदा। सर्वदा मतलब सभी जगह। तो देखिए इसका वाक्य बन जाएगा तस्य उपदेशा सर्वदा उपास्थन्ति। तो देखिए उसका जो उपदेश था यानी कि स्वामी विवेकानंद का सभी जगह विख्यात हुआ, या फिर हम लोग कह सकते हैं सभी जगह प्रचलित हुआ, सभी जगह यूज मतलब उसका अनुसरण किया जाने लगा। तो इसे आप नोट कर लीजिए। फिर हम लोग बढ़ते हैं अब नेक्स्ट सिक्स नंबर की ओर। सिक्स नंबर का क्वेश्चन देखिए, विलोम पदानि लिखत, विलोम पद लिखना है, अपोजिट वर्ड लिखना है। ओके, तो देखिए क नंबर तावत, तो इसका विलोम हो जाएगा कति। फिर देखिए ख नंबर तत्र, तो इसका विलोम हो जाएगा कुत्र। फिर देखिए ग नंबर नगरम, तो इसका विलोम शब्द हो जाएगा ग्रामम। फिर देखिए नेक्स्ट घ नंबर अलौकिकम, तो इसका विलोम शब्द हो जाएगा लौकिकम। फिर देखिए अंगा नंबर अधर्म, तो इसका विलोम शब्द हो जाएगा धर्म। तो इसे आप नोट कर लीजिए। फिर हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट सेवन नंबर की ओर। सेवन नंबर का क्वेश्चन देखिए, लिंगम विभक्तिकम वचनम च लिखत। तो देखिए यहाँ पर लिंग लिखना है, विभक्ति लिखना है और वचन लिखना है। तो देखिए पहला यहाँ पर देशस्य, तो देशस्य जो है वो पुल्लिंग है, षष्ठी विभक्ति है, फिर एक वचन। फिर देखिए समय, समय हमारा पुल्लिंग है और फिर सप्तमी विभक्ति में है और एक वचन। फिर देखिए नेक्स्ट ग्रामात, ग्रामात भी पुल्लिंग है, पंचमी विभक्ति है और एक वचन। फिर देखिए नेक्स्ट अनुभवम, अनुभवम पुल्लिंग है और फिर द्वितीय विभक्ति है और एक वचन है। फिर नेक्स्ट देखिए धर्मेशु, धर्मेशु पुल्लिंग है, सप्तमी विभक्ति और बहुवचन है। इसे आप नोट कर लीजिए। फिर हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट एट नंबर की ओर। एट नंबर का क्वेश्चन देखिए, उदाहरणानुसारम काल परिवर्तनम कुरुत। तो देखिए उदाहरण देखकर काल परिवर्तन करना है, तो काल परिवर्तन करना है। देखिए यहाँ पर वर्तमान काल को हम लोगों को परिवर्तन करना है भूतकाल में, यानी कि प्रेजेंट टेंस को हम लोगों को पास्ट टेंस में कन्वर्ट करना है। यथा यानी कि एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, देखिए स बालक अस्ति, वह बालक है। तो भूतकाल में बदलेंगे यानी कि बीता हुआ समय में, तो इसका ट्रांसलेट हो जाएगा स बालक आसित, यानी कि वह बालक था। तो इसी तरीके से हम लोग को बदलना है। देखिए क नंबर विवेकानंद विश्वनायक अस्ति, विवेकानंद विश्वनायक है। तो यहाँ पर है को बस था में बदल देंगे और था का संस्कृत आसित होता है, विवेकानंद विश्वनायक आसित। तो ये हमारा आंसर हो चुका है, इसे आप लिख लीजिए। फिर नेक्स्ट देखिए ख नंबर, राम उच्च वदति, राम जोर से बोलता है। तो देखिए राम उच्च अभवत, राम ने जोर से कहा। फिर देखिए नेक्स्ट ग नंबर, बालका रोटिकाम खादंती, बालक रोटी खाता है। तो देखिए बालका रोटिकाम और खादन, बालक रोटी खाया। फिर देखिए नेक्स्ट, मोहन भाषणम ददाती, मोहन भाषण देता है। तो इसका भूतकाल हो जाएगा मोहनम भाषणम अददात, मोहन भाषण दिया। फिर देखिए नेक्स्ट अंगा नंबर, अहम पुस्तकम पठामि, मैं पुस्तक पढ़ता हूँ। तो यहाँ पर भूतकाल में हो जाएगा अहम पुस्तकम अपठम, मैं पुस्तक पढ़ा। फिर देखिए नेक्स्ट चार नंबर, त्वम कुत्र गच्छसि, तुम कहाँ जाते हो। तो इसका भूतकाल हो जाएगा त्वम कुत्र अगच्छ, तुम कहाँ गए। तो इस तरीके से हमारा क्वेश्चन आंसर कंप्लीट होता है। इसे आप नोट कर लीजिए, अगर कहीं पर दिक्कत हुआ है तो मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं डाउट सेशन में क्लियर कर दूंगा। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ, अपने क्लासमेट के साथ जरूर शेयर करें।
इसी प्रकार के मेरे सभी वीडियो देखने के लिए इस सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब करें और साथ ही यहाँ पर बेल आइकन को ऑल में क्लिक करें।
इसके बाद HDS tutorial को टच करें, आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको प्लेलिस्ट पर टच करना है, आपके सामने कुछ इस तरीके का मेरा सारा प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगा, class six seven eight nine subject wise और चैप्टर वाइज। तो यहाँ से आप सारा वीडियो मेरा देख सकते हैं। धन्यवाद।